Hello my dear students, welcome to the MS Science Academy. मैं हूं मीनू श्रीवास्तव और आज हम डिस्कस करेंगे हमारे फर्स्ट यूनिट के लास्ट टॉपिक के बारे में, that is the electron microscopy. ठीक है, Electron Microscopy इसके अंदर जो है हम लाइट माइक्रोस्कोप पढ़ चुके हैं कि लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर क्या होता है। आ, इसके अलावा हमें Electron Microscopy की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? क्योंकि लाइट माइक्रोस्कोप यानी कि जो लाइट माइक्रोस्कोप्स जो होते हैं उनकी बहुत लिमिटेड रेंज होती है और लाइट माइक्रोस्कोप से हमें आ, हम ये कह सकते हैं कि विजुअलाइजेशन, मैग्निफिकेशन, रिजोल्यूशन ये सब इतना ज़्यादा नहीं हो पाता। यानी कि कोई बहुत माइन्यूट पार्टिकल है तो उसकी इनर स्ट्रक्चर जो है कैसी है, उसके अंदर क्या-क्या और स्ट्रक्चर्स हैं, वो सब हम लाइट माइक्रोस्कोप की हेल्प से नहीं पता लगा सकते। ठीक है, और इसके अलावा एक और चीज़ है कि लाइट माइक्रोस्कोप में स्टेनिंग की ज़रूरत होती है और स्टेनिंग ज़रूरी नहीं है कि हर सैंपल के लिए अप्रोप्रिएट हो, तो वहाँ पर जो है कहीं ना कहीं लाइट माइक्रोस्कोप का ड्रॉबैक आ जाता है। तो अगर आपको थोड़ा सा ये याद हो कि सेल के बारे में हम डिटेल स्टडी तभी कर पाए थे जब Electron Microscope की डिस्कवरी हुई थी। ठीक है, यानी सेल की जो डिस्कवरी थी वो रॉबर्ट हुक ने की थी। अगर आपको पता हो कि कॉर्क स्ट्रक्चर्स उन्होंने देखे थे और उन्होंने सेलुला वर्ड दिया था, लेकिन जो है सेल वर्ड के बाद जो है उसके अंदर ताक झाँक करने की हिम्मत किसी की नहीं हो पाई थी। ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ कुछ डरावना था, ऐसा नहीं है। वहाँ पर सिर्फ ये था कि सेल के अंदर अगर जाना है तो आपको बहुत ज़्यादा मैग्नीफाइड या बहुत ज़्यादा स्पेशलाइज्ड माइक्रोस्कोप की ज़रूरत थी और वो पॉसिबल हो पाया after the discovery of electron microscope. ठीक है, तो हम इसी के बारे में थोड़ा सा जानेंगे कि क्या होता है Electron Microscope. Basically Electron Microscope के अंदर जो यूज़ किया जाता है वो लाइट की जगह इलेक्ट्रॉन बीम यूज़ किया जाता है। यहाँ पर मैं आपको इलेक्ट्रॉन को इस तरीके से ई माइनस की फॉर्म में दिखाऊंगी। यहाँ पर जो है जो इलेक्ट्रॉन बीम का जो लैम्डा होता है that is 0.2 nanometre and resolution जो होता है, रिजोल्यूशन जो होता है वो लैम्डा के अपोजिट होता है, यानी कि इसका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो लैम्डा जितना कम रिजोल्यूशन उतना ज़्यादा। ठीक है, तो लैम्डा जो होगा वो आपका इलेक्ट्रॉनिक बीम का यानी इलेक्ट्रॉन बीम का वो होता है 0.2 नैनोमीटर और इनका जो रिजोल्यूशन है Electron Microscope का वो उसका मैग्निफिकेशन भी बहुत हाई होता है। मैग्निफिकेशन मतलब कि कोई आ, आ, मतलब कि एनलार्ज करना, बड़ा करना, मैग्निफिकेशन मतलब बड़ा करना, तो किसी छोटी सी इमेज को बहुत बड़ा करके दिखा सकते हैं। दूसरा, इनकी रिजोल्यूशन कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, हाई रिजोल्यूशन पावर होती है। रिजोल्यूशन मतलब कि कितना क्लियर इमेज हमें मिलता है, ठीक है, यानी कि इमेज ब्लर तो नहीं हो रहा है, ठीक है, कहीं ना कहीं उसका इमेज का पिक्सल तो नहीं फिट फट रहा है। तो रिजोल्यूशन जो है इनका बहुत क्लियर होता है और हमें बहुत अच्छे से जो है देखने को मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है कुछ पॉइंट्स जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के लिए हैं कि इनके अंदर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक बीम यूज़ की जाती है। यहाँ पर इनका मैग्निफिकेशन रेजोल्यूशन पावर बहुत हाई होता है। इनका जो लैम्डा है दैट इज़ पॉइंट नैनोमीटर और यहाँ पर जो है वो रेजोल्यूशन का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसके अलावा जो है एक और जो पॉजिटिव पॉइंट इसके साथ है दैट इज़ कि स्टेनिंग जो होती है वो इसमें बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं होती है, ठीक है, स्टेनिंग की ज़रूरत नहीं होती है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप जो होता है वो बेसिकली दो टाइप का है, scanning electron microscope and second is the transmission electron microscope. Scanning electron microscope और ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, इसको हम सेपरेट पार्ट में स्टडी करेंगे। आज के पार्ट में हम डिटेल स्टडी करेंगे about the scan electron microscope, scanning electron microscope. सबसे पहले मैं आपको ये दिखाना चाहूँगी कि कैसे एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दिखता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसका जो डायग्राम है, Scanning इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का डायग्राम जो है वो इस तरीके से होता है कि एक इलेक्ट्रॉन, एक Scanning इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप दिखने में कैसा दिखता है, ठीक है। अगर हम इसको देखें कि Scanning इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं वो हम देख लेते हैं। Scanning इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर हमें, चाहे वो Scanning हो चाहे वो ट्रांसमिशन हो, सबसे पहले हमें एक इलेक्ट्रॉनिक बीम जनरेट करने का इंस्ट्रूमेंट चाहिए जो कि हमें फुलफिल होता है, यानी कि वो हम जिससे रिसीव करते हैं वो होता है electron gun. Electron gun basically एक टंगस्टन का वी शेप्ड वायर होता है, जिसे मैंने यहाँ भी बनाया है, जिसे मैंने इलेक्ट्रॉन गन का नाम दिया है। इलेक्ट्रॉन गन यहाँ पर एक वी शेप का टंगस्टन वायर होता है और उसमें हाई इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है। उसमें जो हाई इलेक्ट्रिसिटी जब प्रोवाइड करते हैं तो टंगस्टन वायर क्या जनरेट करता है, इलेक्ट्रॉन्स जनरेट करता है। इन इलेक्ट्रॉन्स को जो है एनोड अट्रैक्ट करता है, क्योंकि हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज पार्टिकल हैं और एनोड जो होता है वो पॉजिटिव एनोड होता है, ठीक है। तो नेगेटिव पार्टिकल को कौन अट्रैक्ट कर सकता है, दैट इज एनोड। तो यहाँ पर जो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल हैं उनको एनोड यहाँ पर अट्रैक्ट करता है। इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे फ़ायदा ये होता है कि यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉन्स बिल्कुल एक प्रॉपर बीम की फॉर्म में मूव करते हैं, इधर-उधर जो है भटकते नहीं हैं। इसके अलावा एक और चीज़ जो मुझे बतानी है कि electron microscope either the scanning और द ट्रांजिशन, यानी कि कोई सा भी माइक्रोस्कोप हो, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप, उसके अंदर खास तौर से वैक्यूम क्रिएट किया जाता है। अब वैक्यूम क्यों क्रिएट किया जाता है, इसके पीछे भी एक रीजनिंग है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारे पास जो सैंपल है और जो इलेक्ट्रॉनिक बीम है वो जब इंटरैक्ट हो तो केवल इलेक्ट्रॉनिक बीम डायरेक्टली सैंपल से इंटरैक्टेड हो, इसके अलावा वो किसी और पार्टिकल से इंटरेक्ट नहीं हो। अगर वहाँ पे एयर पार्टिकल होंगे तो कहीं ना कहीं एयर पार्टिकल्स में से भी जब होगा कि हो सकता है कोई और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हो जाए, तो उस चीज़ को रोकने के लिए वहाँ पर हम वैक्यूम क्रिएट करते हैं। तो आप ये कहेंगे कि अच्छा ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशन हो गया, उन एयर पार्टिकल्स में से निकल गए इलेक्ट्रॉन्स, तो क्या होगा? तो वहाँ पर जो होगा कि वो हो सकता है कि एक अनादर इलेक्ट्रॉन बीम क्रिएट कर लें और हो सकता है कि आपका रिजल्ट डिफ्लेक्ट हो जाए, आपका रिजल्ट जो है गड़बड़ा जाए, इसीलिए यहाँ पर जो है वैक्यूम क्रिएट किया जाता है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा कि इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में खास तौर से वैक्यूम क्रिएट किया जाता है। इसके अलावा यहाँ पर जो है अब एनोड ने क्या किया है, एनोड ने यहाँ देखिए कि उस इलेक्ट्रॉनिक बीम को अट्रैक्ट किया है। देखिए यहाँ पर मैंने दो डायग्राम बनाए हैं, एक रे डायग्राम बनाया है और एक जो है इस तरीके का डायग्राम बनाया है ताकि आप लोगों को ढंग से समझ में आ सके, क्योंकि मैंने देखा कि कुछ बुक्स में ये वाला डायग्राम है, कुछ बुक्स में ये वाला डायग्राम है और कुछ बुक्स में जो है, अ, डायग्राम जो है अलग तरीके से, तो मुझे ये दोनों डायग्राम ज़्यादा सुटेबल लगे। तो यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनिक गन जो है वो एनोड इलेक्ट्रॉनिक गन यानी कि टंगस्टन वायर ने जब इलेक्ट्रॉन जनरेट किए तो यहाँ पर एनोड ने उसे अट्रैक्ट किया। एनोड जब उन्हें अट्रैक्ट करेगा तो एक प्रॉपर डायरेक्शन प्रोवाइड करेगा, लेकिन यहाँ पर जो होता है जो मैग्नेटिक लेंसेज होते हैं, यहाँ पर जो मैग्नेटिक लेंसेज होते हैं जिन्हें हम <laughs> जो कि मैग्नेट्स के ही बने होते हैं या कंडेंसर मैग्नेट भी जिन्हें मैंने कहा है, कंडेंसर मैग्नेट भी कहा है, यहाँ पर कंडेंसर मैग्नेट जो होता है वो ये क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉनिक बीम को री, इलेक्ट्रॉनिक बीम को फोकस करता है। देखिए ये एनोड से बीम चली आ रही है और ये मैग्नेटिक लेंस जो होता है उसे फोकस करने का काम करता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है कंडेंसर मैग्नेट जो होगा वो क्या करेगा, इसको फोकस करेगा, मतलब उसको पॉइंटेड करेगा, उसको एक जगह जो है पॉइंट करेगा। अब यहाँ पर क्या होता है कि जब उसको पॉइंट किया जाता है, यानी कि वो जो एक बीम है वो एक प्रॉपर एक पैरेलल डायरेक्शन में आ रही है, अब उसको पॉइंटेड कर दिया जाता है। इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे फ़ायदा ये होता है कि जो भी हमारा स्पेसिमेन है उससे अगर एक पॉइंटेड चीज़ टकराएगी तो वो उसके हर एक पार्ट को, हर एक कोने को, हर एक एंगल को टच कर पाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो मैग्नेटिक लेंसेज हैं या कंडेंसर मैग्नेट हैं वो इन बीम्स को क्या करते हैं, इन बीम्स को क्या करते हैं, पॉइंटेड कर देते हैं या फोकस्ड कर देते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा कि ये फोकसिंग करने के बाद यहाँ पर क्या हो जाता है, अब आती है स्कैनिंग कॉइल्स, और स्कैनिंग कॉइल्स जो होती हैं वो आप समझिए कैसे काम करते हैं। देखिए स्कैनिंग कॉइल्स कैसे काम करती हैं वो आप समझिए कि जैसे सपोज दैट कि यहाँ पर जो है ये आपका मैग्नेटिक लेंस ने आपके इन बीम्स को फोकस कर दिया, ये आपकी बिल्कुल पॉइंटेड बीम आ रही है, ठीक है, ये पेन से मैं इसको दिखाती हूँ, ठीक है, ये आपकी बीम आ रही है, ठीक है। अब और यहाँ पर जो है ये नीचे आपका स्पेसिमेन रखा हुआ है, ठीक है, ये आपका नीचे जो है स्पेसिमेन रखा हुआ है। अब Scanning कॉइल क्या करती है कि ये जैसे ही ये फोकस्ड बीम जब इससे गुजरती है Scanning कॉइल से, तो ये Scanning कॉइल क्या करती है कि इस Scanning कॉइल ये स्पेसिमेन के, अ, जो है पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस करती है, ठीक है। पहले इस पॉइंट पे फोकस किया, ठीक है, फिर इस पॉइंट पे फोकस किया, इस पॉइंट पे फोकस किया, इस पॉइंट पे फोकस किया, यानी कि Scanning कॉइल्स जो है उसको चौतरफा मूव करती है। समझ में आ रहा है ये चीज़ आपको कि जो Scanning कॉइल्स है वो Scanning कॉइल क्या करती हैं कि जो बीम है, बीम को स्पेसिमेन पे, ये जैसे ये स्पेसिमेन है ना, ये जैसे ये, ये कोई, अ, जो है, अ, इसको मैं ट्रायंगल या किसी और शेप में बनाऊँ, जैसे ट्रायंगल शेप में बना, ठीक है। अब ये बीम जो जब फोकस हो गई, ठीक है, फोकस्ड बीम को हर एक पॉइंट पे ले जाने का काम कौन करता है, Scanning कॉइल। अब Scanning कॉइल इसको यहाँ पहले बीम को इधर डाल रही है, फिर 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 इधर डाल रही है, इधर डाल रही है, इधर डाल रही है, इधर डाल रही है, यानी कि उसको सब तरफ, यानी कि उसको सब तरफ जो है लेके जाएगी। उससे क्या फ़ायदा है वो भी मैं अभी बताऊंगी, ठीक है। तो इसको ऐसा समझिए कि जैसे ये यहाँ पर ये है, तो अगर बीम यहाँ पर गिरी तो इतना पॉइंट बन गया जो है मॉनिटर में, फिर यहाँ पर गिरी, फिर यहाँ पर गिरी, यहाँ पर गिरी, यहाँ पर गिरी, यानी कि इस तरीके से मुझे पूरा का पूरा जो है ये इमेज जो है रिसीव हो जाएगी कहाँ पर, मॉनिटर को, मॉनिटर पे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका Scanning कॉइल्स या इसको रोस्टर स्कैन्स भी बोलते हैं कई, तो ये जो Scanning कॉइल्स हैं वो यहाँ पर क्या करती हैं कि आपका जो है, अ, Scanning कॉइल्स इलेक्ट्रॉन बीम को डिफ्लेक्ट करने का काम करती है। डिफ्लेक्ट मतलब कि उसको उस पाथ से हटा रही हैं, ठीक है। तो उससे हटा के क्या कर रही हैं, स्पेसिमेन के हर एक कोने पे लेके जा रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो Scanning कॉइल्स हैं उसके बाद जैसे सपोज उसने डायरेक्शन ये बना दी, ठीक है। अब ये जो यहाँ पर Scanning कॉइल्स के बाद मैग्नेटिक लेंस जो होता है वो इसको दोबारा से रिफोकस करता है। इससे फ़ायदा क्या है देखिए समझिए कि यहाँ पर इसको मैं जो है यहाँ पर क्या हुआ कि इसके, जो है ये बीम ऐसे आ रही थी, अब Scanning कॉइल ने इसकी डायरेक्शन जो है ऐसे कर दी। अब ऐसे करने के बाद अभी भी ये रे थोड़ी सी बिखरी हुई है, तो जो आपका ऑब्जेक्टिव लेंस या मैग्नेटिक लेंस है वो इसको और पॉइंटेड कर देगा, और पॉइंटेड कर देगा, यानी कि और फोकस कर देगा, जिससे वो पर्टिकुलर पॉइंट पे ही गिरेगी। समझ में आ रहा है? यानी कि जो Scanning कॉइल ने उसको थोड़ा सा डिफ्लेक्ट किया है ताकि वो हर पॉइंट पे जाए, लेकिन वो पर्टिकुलर पॉइंट तक ही फोकस हो, ये काम कौन करेगा, ऑब्जेक्टिव लेंस, ठीक है। ये सब मैग्नेटिक, चाहे आपका कंडेंसर मैग्नेट हो, चाहे मतलब आपका चाहे मैग्नेटिक लेंस हो, चाहे ऑब्जेक्टिव लेंस हो, ये मैग्नेटिक लेंस ही होते हैं, ठीक है। इनका काम होता है मेनली फोकस करना, ठीक है। तो ये आपका जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो आपका रीफोकस करता है। यहाँ पर जो है रीफोकसिंग बीम जो होती है जब आपके स्पेसिमेन पे गिरती है तो स्पेसिमेन में मेनली आपको आ, एक मिनट हाँ चलिए मैं इसको वहाँ से रब कर देती हूँ, मेरा डस्टर इधर उधर हो गया शायद, ठीक है। अब क्या हुआ है कि यहाँ पर जब आपके ऑब्जेक्टिव लेंस जब इसको रीफोकस करता है तो यहाँ पर क्या होगा कि ये यहाँ पर जो है आपकी इलेक्ट्रॉनिक बीम पर्टिकुलर इस पॉइंट पे गिरी। जैसे स्पेसिमेन जो है, है ना, ये स्पेसिमेन है, है ना, ये आपके स्पेसिमेन के अंदर सपोज ऐसा डायग्राम है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब इलेक्ट्रॉनिक बीम आपके यहाँ पर, जैसे ये इलेक्ट्रॉनिक बीम है, मैं इसको दूसरे कलर से बनाती हूँ, तो ये जब इलेक्ट्रॉनिक बीम इस पॉइंट पे गिरी तो ये मॉनिटर के अंदर, देखिए ये मॉनिटर है, तो ये इस बीम यहाँ पे गिरी तो मॉनिटर में इतना बना, फिर यहाँ पर गिरी तो इतना बना, इतना बना, इतना बना, यानी कि जब गिरती जाएगी तो ये डायग्राम ऐसा बनता जाएगा, ठीक है। एक कंप्लीट हुआ, फिर इतना गिरी, ठीक है, फिर दूसरे पे बनी, ठीक है, फिर फिर जो है Scanning कॉइल ने इसको और कहीं किया तो ये ऐसा बन गया, फिर इधर आई Scanning कॉइल से की वजह से, फिर इधर बना, इधर बना, इधर बना, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका Scanning कॉइल्स है वो उसको सब तरफ उसको लेके जाता है और जो है वापस उसको रिफोकस करके और उसके हर पार्ट तक अप्रोच करवाया जाता है। तो ये हो गया आपका कि किस तरीके से बनता है। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक बीम जो है वो जैसे ही यहाँ पर जाती है तो मॉनिटर के अंदर ये डायग्राम बनता कैसे है वो हम समझ लेते हैं। यहाँ पर जैसे ही इलेक्ट्रॉनिक बीम जब किसी स्पेसिमेन पर टकराती है तो यहाँ पर <coughs> स्पेसिमेन के अंदर जो है यहाँ पर तीन चीज़ें जनरेट होती हैं, यानी तीन तरीके की चीज़ें जनरेट होंगी। सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आपके स्पेसिमेन से टकराते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स हो सकता है कि उस स्पेसिमेन से टकरा के वापस लौट जाए, जिन्हें बैक स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, मतलब कि जो पीछे आके मतलब जो दोबारा से स्कैटर्ड हो गए हैं, ठीक है। एक होता है secondary electrons. What is the meaning of secondary electron, इसको समझिए कि यहाँ पर सपोज दैट कि कोई जो है, जो है यहाँ पर, इसको मैं हटा रही हूँ ना, कि यहाँ पर कोई एटम है, है ना, इस एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, ठीक है। हमें मालूम है कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं रिवॉल्विंग मूवमेंट में होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन्स जो है घूम रहे हैं, जो भी स्पेसिमेन है उसके अंदर सेल है, एटम है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपका ये इलेक्ट्रॉन आया, जो इलेक्ट्रॉन बीम आई, उस इलेक्ट्रॉन बीम को मैंने बोला है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन। ये ध्यान रखिएगा, इस इलेक्ट्रॉन बीम को मैंने बोला है प्राइमरी इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ये जो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन है, जब ये यहाँ इनको धक्का देगा, ठीक है, जैसे सपोज दैट कि यहाँ पर मैं प्राइमरी इलेक्ट्रॉन हूँ और मेरे आगे भी कोई इलेक्ट्रॉन खड़ा हुआ है, तो मैं धक्का दूंगी, ठीक है, और मैं उसकी जगह बैठ जाऊंगी और वो जो पहले से खड़ा हुआ था उस पोजीशन पे वो हट जाएगा। तो वो ये जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकल जाता है, ये इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से निकलता है, ये इलेक्ट्रॉन कहलाता है सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गई बात? जैसे आप खो खो में खेलते हैं, खो खो पता है आपको कैसा होता है? खो खो में एक जो है वो घूमता है और एक पर्सन जो होता है वो रुमाल रखता है या एक आके उसकी जगह, और वो जो है एक को भगाता है छू करके, तो वो भाग जाता है और दूसरा उसकी जगह बैठ जाता है। ऐसा ही होता है जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। तो जो बैठता है वो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन है और जो अपनी जगह से उठता है वो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है उसको धक्का देता है और यहाँ पर खुद आके उसकी जगह बैठ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि जो दूसरा इलेक्ट्रॉन जनरेट हुआ है वो है सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन, और इन्हीं सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स को डिटेक्ट किया जाता है एस ई डिटेक्टर या सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर की हेल्प से, ठीक है। और उसकी वजह से ही हम स्पेसिमेन में उसकी प्रॉपर इमेज देखते हैं। यहाँ पर <laughs> मॉनिटर में उसकी प्रॉपर इमेज देखते हैं, सॉरी स्पेसिमेन बोल दिया शायद मैंने। इसके अलावा यहाँ पर जो तीसरी चीज़ है that is x ray detector भी मौजूद होता है। एक्स, एक और चीज़ यहाँ पर जो सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर जो होता है, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन डिटेक्टर के पास एक जो है पॉजिटिव चार्ज चिप होती है, पॉजिटिव चार्ज्ड चिप होती है, जो कि क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज चिप क्या होती है, वो इन सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करती है और मॉनिटर पे शो करने लगती है वहां पर जो है उसकी इमेज के थ्रू, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक्सरे डिटेक्टर है। अब ये एक्सरे डिटेक्टर का क्या जो है दिक्कत है वो हम पूछ समझते हैं कि ये एक्सरे कहाँ से जनरेट हुआ है। देखिए यहाँ पर जब इलेक्ट्रॉनिक बीम, इसको ये चीज़ समझ में आ गई आपको, एक बार फटाफट से पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि जो है मेरे को ईजी हो, ठीक है। चलिए ले लिया आपने। अब यहाँ पर जो है सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स तो हो गए। अब क्या हुआ, एक्सरे इलेक्ट्रॉन जो है एक्सरे कैसे जनरेट होता है वो देखिए कि जब यहाँ पर ये आपका इलेक्ट्रॉन जो है वो आ गया, ये आपका इलेक्ट्रॉन जो आ गया, ये इलेक्ट्रॉन ने क्या किया कि जब ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, ठीक है, यानी कि सपोज दैट कि जो भी आपके पास स्पेसिमेन है उसमें कोई मेटल भी है, ठीक है, तो वहां पर जो है एक्सरे डिटेक्टर की जरूरत पड़ती है। तो एक्सरे जो है क्या होगा कि अब ये प्राइमरी इलेक्ट्रॉन आया, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन जब आता है तो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन ने क्या जनरेट करे, सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जनरेट करे, ये सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन जनरेट कर दिया और वो खुद उसकी जगह आके बैठ गया, ये ये खुद उसकी जगह आके बैठ गया, ठीक है, ये प्राइमरी इलेक्ट्रॉन उसकी जगह आके बैठ गया।
लेकिन जो आपकी अपर शेल होती है उसकी एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो अपर शेल में इलेक्ट्रॉन रहना पसंद नहीं करता, इसीलिए वो क्या करता है कि वो इनर साइड की तरफ मूव करना चाहता है। और वो जब इनर साइड की तरफ मूव करता है, यानी कि वो नीचे की शेल्स पे मूव करता है, ठीक है। तो जब नीचे की शेल्फ पे मूव करेगा तो वो जितनी एनर्जी कम होती है नीचे की शेल में, उतनी एनर्जी का फोटोन जनरेट करता है। ये समझ लीजिए इस चीज़ को कि जब वो अपर शेल में आया, अपर शेल से वो अपर शेल में रहना ज़्यादा पसंद नहीं करता क्योंकि अपर शेल की एनर्जी ज़्यादा होती है और ज़्यादा एनर्जेटिक चीज़ें कम स्टेबल होती है। देखिएगा ना कि जो ज़्यादा शांशु करता है या जो ज़्यादा जो हवा में उड़ते हैं वो जल्दी बैठ जाते हैं नीचे, है ना। तो फिर जो है <laughs> तो इसमें जो है इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे जो कि अपर शेल में है वो लेस स्टेबल पोजीशन में है, तो वो हाई स्टेबल पोजीशन में आना चाहेंगे तो वो लोअर शेल की तरफ मूव करेंगे। तो लोअर शेल की तरफ मूव करने की वजह से उनमें एनर्जी कमी आएगी, तो वो अपनी एक्स्ट्रा एनर्जी को फोटोन के रूप में जनरेट करेंगे और वो फोटोन क्या जनरेट करेगा, आपका एक्सरे जनरेट करेगा। ये ध्यान रखिए, वो फोटोन क्या जनरेट करेगा, आपका एक्सरे जनरेट करेगा and that x-ray can be detect by x-ray detector. तो वो जो है एक्सरे डिटेक्टर जो होता है वो आपको क्या जनरेट कर, क्या दिखाता है, एक्सरे, और उसके हिसाब से आप एनालाइज करते हैं कि कौन सा मेटल इस पर्टिकुलर स्पेसिमेन में प्रेजेंट है। तो यहाँ पर क्या-क्या हमने डिटेक्ट किया, हमने हाँ बैक स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉन्स को हम डिटेक्ट नहीं करते, इसमें हम सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स और एक्सरे को डिटेक्ट करते हैं। यहाँ पर जो है एक्सरे कैसे जनरेट हुई है वो मैंने आपको समझाया है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है इस इलेक्ट्रॉनिक जो बीम है इसमें लास्ट में यहाँ पर मैं आपको बताऊं, ठीक है, फिर से एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक्सरे का, ठीक है, चलिए ले लिया। अब यहाँ पर क्या हुआ है कि ये पूरा जो आपका स्पेसिमेन है यहाँ से एक जो है एनालाइजर या मॉनिटर जुड़ा होता है, यहाँ पर एक एनालाइजर, फिर एनालाइजर जो जुड़ा होता है वो जुड़ा होता है मॉनिटर से, ठीक है। ये है आपका एनालाइजर जो कि आपके सेकेंडरी इलेक्ट्रॉन्स और एक्सरे फोटॉन्स को जो है डिटेक्ट करता है and that analyser will attach with the monitor, और मॉनिटर में आपकी इमेज आती है। तो इमेज कैसी है, सपोज that कि आपकी यहाँ पर जो इमेज है वो इस तरीके की है ना, ये इस तरीके की जो इमेज है, तो दूसरे आपके जो मॉनिटर है मॉनिटर में भी आपकी इमेज कैसी बन जाएगी, यहाँ पर अपन देख रहे हैं मॉनिटर में जो इमेज है वो आपकी इसी तरीके की इमेज बन जाएगी ये, ऐसे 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 ऐसे, और काफ़ी मैग्नीफाइड वे में बनेगी और उसका रेजोल्यूशन भी काफ़ी हाई होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या एडवांटेजेस, एप्लीकेशंस और जो है डिसएडवांटेजेस हैं हमारे पास electron, basically scanning electron microscopy के अंदर। इसके अलावा यहाँ पर एक और चीज़ जो मुझे बतानी है कि यहाँ पर जो हम सैंपल लेते हैं वो प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर किया जाता है, लेकिन सैंपल प्रिपरेशन जो है इसकी थोड़ी सी डिफर है as compare to light microscope. Sample preparation के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, सो यू डोंट वरी, ठीक है, कि कैसे हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के लिए सैंपल प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सैंपल, अ, जो आपने यहाँ पर रखा है स्पेसिमेन में, स्पेसिमेन स्टेज में, तो सैंपल प्रिपेयर करके ही रखा है, ये ध्यान रखिएगा, सैंपल प्रिपेयर करके रखा जाता है। सैंपल प्रिपरेशन के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगी, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं इसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और उसके एप्लीकेशंस के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं इसके एप्लीकेशन, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस की। यहाँ पर एप्लीकेशन जो है, किसी भी टिश्यू को हम उसके थ्री डी, अ, विज़न में अगर हम देखना चाहें तो उसको हम जो है रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर जो है कोई भी ऐसी सेल, वायरस, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसका, अ, जो है, अ, जिसका स्ट्रक्चर बहुत स्मॉल है, उसको भी हम जो है इससे विजुलाइज कर सकते हैं बहुत ईजीली। किसी भी क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर को, कोई एलिमेंट है, कंपाउंड है, उसका क्या क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है वो भी हम देख सकते हैं with the help of electron microscope. Now इसका जो सर्फ, कोई भी कंपाउंड है, कंपोनेंट है, प्रोडक्ट है, उसका क्या बेसिकली सरफेस कंपोजिशन है उसको हम एग्जामिन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं एडवांटेजेस की। दो जो सैम है, that is scanning electron microscope, इसके जो रेजोल्यूशन पावर है वो नैनोमीटर तक है, हम जानते हैं, यानी कि कोई ऐसा पार्टिकल जिसका डायमीटर, जिसका स्ट्रक्चर नैनोमीटर में है, उसको हम इजीली रिजॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी बायोलॉजिकल सैंपल हम स्टडी कर सकते हैं क्योंकि जो है बहुत इजीली यहाँ पर हमें इमेज मिल जाती है। उसके बाद कोई भी अगर मेटल सरफेस है, उस पर कोई कोरोजन लेयर जम गई है तो उस कोरोजन लेयर में कौन से मेटल्स बने हुए हैं, कौन सा कंपोजिशन है, वो भी हम स्टडी कर सकते हैं। कोई एलिमेंट कंपाउंड है किसी सैंपल के अंदर, वो एक्सरे डिटेक्टर, डिटेक्टर की हेल्प से हम जो है पता कर सकते हैं। यहाँ पर जो डिसएडवांटेज है, जो डिसएडवांटेज इसकी एक मेन यही है कि ये केवल सरफेस को स्कैन कर पाता है, उसके अंदर जो है वो हम जो है बहुत ज़्यादा नहीं पता लगा पाते। तो सरफेस के, ए, Scanning जो है बहुत अच्छे तरीके से तो करता है, लेकिन उसके अंदर जाने के लिए हमें सहारा लेना पड़ेगा ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की, जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है please like share and subscribe. कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछिए, otherwise please like share and subscribe. Thank you.